Hello everyone, home tasty bite में आज हम बनाएंगे बहुत ही क्रिस्पी करारी कुरकुरी Garlic bread. जी हाँ, वो भी सिर्फ 10 मिनट में। ये बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। तो बनाना शुरू करते हैं। एक कटोरी में सबसे पहले डालेंगे दो चम्मच सॉल्टेड बटर, दो ही चम्मच डालेंगे घिसा हुआ लहसुन, दो चम्मच डालेंगे हरे धनिए की पत्तियाँ या पार्सले की पत्तियाँ, एक चम्मच डालेंगे ओरिगेनो फ्लेक्स, एक चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स और एक ही चम्मच डालेंगे ऑल पर्पस सीजनिंग। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डाल लीजिएगा। अब इस मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसके बाद हम लेंगे चार ब्रेड के स्लाइसेस। आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड के ऊपर भी बना सकते हैं, यहाँ आज मैं वाइट ब्रेड पर बना रही हूँ। सारे मिक्सचर को इस तरीके से स्प्रेड कर देंगे और मैं दो ब्रेड को स्टफ करके बनाऊंगी तो उसके ऊपर मैंने थोड़ा सा डाला है ब्लैक पेपर पाउडर और उसके ऊपर से हम डालेंगे थोड़े से टोमेटोज़, कैप्सिकम और ऑनियन। आपको जो जो सब्जियां अच्छी लगती हैं आप इसके ऊपर वो भी डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर देखिए मैं थोड़ा सा डालूंगी चीज़। मेरे पास स्लाइस है तो स्लाइस को मैं थोड़ा सा तोड़ कर डालूंगी। अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ है तो मोज़रेला चीज़ स्प्रेड करके बनाइए, बहुत ही यम्मी और टेस्टी बनता है। बच्चों को बहुत पसंद आता है चीज़ डालने से। अब इसको हम बेक करेंगे। तो इस तरीके से एक ट्रे में मैंने थोड़ा सा ग्रीस करके बटर पेपर लगा लिया है। आप चाहें तो थाली के अंदर भी इनको बना सकते हैं, जैसे कि हम केक बेक करते हैं। पाँच मिनट प्री हीट करके कढ़ाई के अंदर इसको सात से आठ मिनट तक पका लीजिए। तो मैंने अवन को पाँच मिनट के लिए प्री हीट किया था और अब इसे मैं 180 डिग्री पर सात से आठ मिनट तक पका लूँगी। और ये देखिए बहुत ही यम्मी क्रिस्पी कुरकुरी Garlic bread बनकर तैयार है। तो देखिए मेरे बच्चे बहुत ही उतावले हो रहे हैं इसको खाने के लिए। बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी हमारी Garlic bread बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स आप भी ज़रूर बना लीजिएगा। और अगर आज आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही घंटी के बटन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अब मेरी रेसिपी देखने के लिए बहुत बहुत thank you.